Hello everyone, welcome back to my channel. आज की कहानी हमारी परी बनी चुड़ैल। एक समय की बात है, बंगलों के बीचों बीच एक परी लोक था। वहाँ कई परियां एक साथ रहती थीं। सभी परियां बहुत ही खूबसूरत थीं। उनमें से एक परी थी जिसका नाम करिश्मा था। करिश्मा बाकी परियों से थोड़ी अलग थी। वह खूबसूरत तो थी ही, पर उसकी आंखें दूसरे परियों से बिल्कुल अलग और सुंदर थी। उसकी आंखें बड़ी बड़ी और बिल्ली की तरह भूरी थी। अपनी इसी बात पर करिश्मा को काफ़ी घमंड था। आए दिन करिश्मा परीलोक में किसी न किसी से झगड़ ही लेती थी। उसकी इस हरकत से परीलोक की रानी उसे मिलने आई। रानी ने उसे सबसे अकड़ कर बात करने से मना किया, जिस पर करिश्मा ने कहा कि वह लोग मेरी खूबसूरती से जलती हैं, इसीलिए आपके पास मेरी शिकायत लेके आ जाती हैं। उन्हें यह बात बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही कि मैं इन सबसे इतनी सुंदर कैसे हो सकती हूँ। रानी ने करिश्मा को अपनी अकड़ को ठीक करने के लिए समझाया और उसे समझाकर वहाँ से चली गई। लेकिन करिश्मा पर रानी की बात का बिल्कुल भी असर नहीं हुआ और वह अपने काम में लग गई। कुछ दिनों के बाद रानी का जन्मदिन आया। पूरा परिलोक दुल्हन की तरह सजा दिया गया। सारे ऋषि मुनियों और देवताओं को रानी के जन्मदिन के समारोह में आमंत्रित किया गया था। सभी ऋषि मुनि भोजन ग्रहण करने के लिए बैठ गए। भोजन करते करते एक ऋषि को प्यास लगी और उन्होंने करिश्मा की तरफ इशारा किया और पानी लाने का आग्रह किया। ऋषि की बात सुनकर करिश्मा को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया और उसने सबके सामने चिल्लाकर ऋषि को कहा कि क्या मैं तुम्हें नौकरानी दिखती हूँ? करिश्मा की बात सुनकर ऋषि उसे अपना अपमान समझ बैठे और भोजन पर बैठे सभी ऋषियों को उठने का इशारा कर दिया और बोला, कन्या तुमने हम सब ऋषियों का अपमान किया है, तुम्हें अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड है। जा, मैं तुझे श्राप देता हूँ कि जितनी सुंदर तू अभी है उससे दुगनी बदसूरत होकर एक चुड़ैल में बदल जा। ऋषि की श्राप देते ही करिश्मा एक बड़ी ही डरावनी चुड़ैल में तब्दील हो गई, जिसे देख आसपास के लोग घबरा गए। करिश्मा की ऐसी हालत देख रानी ने ऋषि को श्राप वापस लेने का आग्रह किया। ऋषि ने रानी की एक भी बात नहीं मानी और वह बाकी ऋषियों के साथ वहां से चले गए। वहीं अपना बदला हुआ रूप आईने में देखकर करिश्मा डर गई और रोने लगी। करिश्मा को रोते हुए देख रानी ने बोला, मैंने तुझे समझाया था कि तुम अपनी खूबसूरती पर इतना भी घमंड मत करो, नहीं तो एक दिन तुम्हें इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा। देखो अब तुम्हारा हाल कितना बुरा हो गया। रानी की बात सुनकर करिश्मा को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने रानी से वादा किया कि वह अब ऐसा कुछ नहीं करेगी, बस उसे पहले जैसा बना दो। करिश्मा की बात सुनकर रानी ने कहा कि उनके पास भी इस शराब का तोड़ नहीं। इतने में चुड़ैल लोक में यह बात सबको पता चल गई कि कोई परी चुड़ैल बन गई है, तो वह सब करिश्मा को लेने के लिए वहाँ आ गए। एक चुड़ैल कहती है, क्या बात है, एक परी बनी चुड़ैल। इतना कहकर जोर जोर से हंसने लगी और बोली कि अब तुम हमारी बिरादरी में शामिल हो चुकी हो, अब तुम्हें हमारे साथ चलना ही पड़ेगा। यह सुनकर करिश्मा बहुत ही घबरा जाती है और उनके साथ जाने के लिए मना कर देती है। तभी रानी ने करिश्मा को कहा कि तुम्हें जाना ही पड़ेगा, यही असूल है परी लोक और चुड़ैल लोक का, तुम मना नहीं कर सकती, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि तुम्हें मैं वहाँ से जल्द से जल्द निकाल ले जाऊँ। ना चाहते हुए करिश्मा को चुड़ैलों के साथ जाना ही पड़ा। जब वह चुड़ैल लोक पहुँची तो वहाँ का नज़ारा देखकर बहुत डर गई। वहाँ काफ़ी गंदगी थी और हर जगह जानवरों के मांस के टुकड़े पड़े हुए थे। यह देख वह रोने लग जाती है, जिस पर चुड़ैल उसे चुप रहने के लिए बोलती है और यह भी कहती है कि अब वह परीलोक नहीं जा सकती। यह सुनकर करिश्मा डर गई और पूरी रात बस रोती ही रही। अगली रात होते ही सारे चुड़ैल अपने अपने शिकार को तलाशने निकल गई और उन्होंने करिश्मा को भी आने के लिए बोला, लेकिन करिश्मा ने उनके साथ जाने से साफ मना कर दिया। यह सुनकर चुड़ैल को बहुत ही गुस्सा आया और उसने करिश्मा को उसकी ज़िंदगी खराब करने की धमकी दी। यह सुनकर करिश्मा को उनके साथ जाना ही पड़ा। सारी चुड़ैलें जंगल में शिकार की तलाश में निकल गईं। तभी उन्हें एक छोटा सा बच्चा दिखाई दिया, जिसे देखकर सभी चुड़ैलों ने उसे खाने की बात कही। बच्चे को खाने की बात सुनकर करिश्मा ने सभी से उसे ना खाने की विनती की, लेकिन चुड़ैलों ने उसकी एक भी ना सुनी और उस बच्चे के पास चली जाती हैं। लेकिन वह बच्चा किसी से भी नहीं डरता। दरअसल वह बच्चा अंधा था। यह जानने के बाद करिश्मा को उस पर बहुत ही तरस आता है, जिसके बाद वह सभी चुड़ैलों को बोलती है कि आप लोग किसी और को पकड़ लो, लेकिन इस अंधे बच्चे को छोड़ दो। आप जो कहेंगी मैं वह सब करने के लिए तैयार हूँ। यह सुनकर चुड़ैलें बच्चे को ना खाने की बात मान लेती हैं और वहाँ से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद करिश्मा बच्चे से उसके वहाँ होने का कारण पूछती है, जिस पर बच्चा उससे बताता है कि वह अपने माता पिता से बिछड़ गया है। बच्चे की बात सुनकर करिश्मा कुछ नहीं बोलती और उसकी आंखों से आंसू छलक जाती है, लेकिन वह अपने आप को संभालते हुए बच्चे को जंगल में अपने माता पिता के साथ आने की वजह पूछती है। बच्चा बोलता है, मैं अपने माता पिता के साथ शहर जा रहा था अपनी आंखों का इलाज करवाने, लेकिन मैं उनसे बिछड़ गया और इस जंगल में भटक गया। यह सब सुनकर करिश्मा को बच्चे पर बहुत ही तरस आता है और वह अपनी आंखें उस बच्चे को दान करने के लिए सोचती है और तभी अपनी दोनों आंखें निकालकर बच्चे की आंखों में लगा देती है और वह बच्चा देखने लगता है और वह बहुत खुश होता है। तभी वहाँ रानी आ जाती है और वह बच्चा एक साधु में बदल जाता है, जिसके बाद रानी बोलती है, तुम्हारी परीक्षा पूरी हुई करिश्मा, तुमने वह काम किया जो आज तक कोई करने की हिम्मत नहीं दिखा सका। यह सुनकर करिश्मा ने रानी से कौन सी परीक्षा लेने की बात पूछी, जिस पर रानी ने कहा कि मैं तुम्हारे शराब का तोड़ निकालने ऋषियों के सबसे बड़े गुरु के पास गई। उन्होंने खुद आकर तुम्हारी परीक्षा लेने का फैसला लिया और कहा कि आंखें किसी भी व्यक्ति का अनमोल खजाना होता है, अगर तुम वह देने के लिए तैयार हो गई तो तुम दोबारा परी बन जाओगी और देखो तुमने परीक्षा पास कर लिया। यह सब सुनकर करिश्मा बहुत ही खुश हुई। तभी ऋषि अपने शक्ति से करिश्मा को उसकी आंखें वापस कर देते हैं और उसे दोबारा एक सुंदर परी में तब्दील कर देते हैं। अपना अस्तित्व वापस पाने के बाद करिश्मा परी और ऋषि को धन्यवाद करती है और यह भी वचन देती है कि वह दोबारा अपनी खूबसूरती पर घमंड नहीं करेगी। घमंड और अकड़ का रास्ता हमेशा बर्बादी की तरफ ले जाता है और प्यार का रास्ता आबादी की तरफ। हेलो, आज की कहानी कैसी लगी? पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।